नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरा चैनल AdmissionWala पर। और बता दूं कि ENGINEERING के जो MHT CET के अंतर्गत होने वाले एडमिशन के लिए हमें अब कोई एक्सटेंशन नहीं मिलेगा फॉर्म भरने के लिए। पूरा टाइम टेबल अब आ चुका है। देखेंगे इस वीडियो में कि मेरिट लिस्ट कब आने वाली है, कॉलेज कब शुरू होंगे, कौन सा राउंड कब होगा, पूरा टाइम टेबल हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। तो चलिए बिना देरी के करते हैं वीडियो में शुरुआत। तो दोस्तों, जैसे भी आप आपके पोर्टल पर जाओगे तो इंपॉर्टेंट डेट्स में अपडेट आ चुकी है। जल्दी ही यहाँ पर जो नोटिफिकेशन स्क्रॉल होते हैं यहाँ पर भी नोटिफिकेशन आ जाएगा। फिलहाल हम अगर जाते हैं इंपॉर्टेंट डेट्स में तो आप हमें यहाँ पे पूरा टाइम टेबल देखने को मिलेगा। आज एक्टिविटी ये ख़त्म हो गई 11 तारीख की। जैसे जैसे आगे बढ़ेगी ये ग्रीन जो है ये नीचे नीचे चलता जाएगा और अब अगले आने वाली एक्टिविटी अब होगी फोर्टीन्थ जुलाई को। अब हमारी प्रोविजनल मेरिट लिस्ट आएगी। उसके साथ 15 से लेकर 17 तक आप ग्रीवेंस डाल सकते हैं। जिन स्टूडेंट्स का अभी ग्रीवेंस डालना चाहते हैं लेकिन ऑप्शन नहीं खुल रहा था, वो 15 से लेकर 17 तक ग्रीवेंस डाल पाएंगे। जिनका कुछ बाकी था, अब डॉक्यूमेंट आ गया है, मार्क्स बढ़ गए हैं, कुछ गलती हो गई थी, जो भी कुछ प्रॉब्लम है आप 15 से लेकर 17 के बीच में उसे सॉल्व कर पाओगे। उसके बाद 19 को फाइनल मेरिट लिस्ट आएगा और एक बार 19 को फाइनल मेरिट लिस्ट आ गया तो फिर उसके बाद आपके मेरिट नंबर में कोई भी बदलाव संभव नहीं होगा और फिर उसी मेरिट नंबर से आपको ऑप्शन फॉर्म भरने हैं। सीट मैट्रिक्स आपको 19 को पता चलेगा, 19 तारीख को हमें पता चलेगा कि इस साल आखिर कितने सीट्स बढ़ी है, कौन से कॉलेज में कौन सी कौन से कैटेगरी में कितनी सीट है, ये पूरे सेट में सीट मैट्रिक्स में हमें पता चल जाएगा। तो, तो लगभग सीट मैट्रिक्स यानी पूरे एडमिशन सिस्टम में शामिल होने वाले कॉलेजेस के हर एक ब्रांच का वो गोशवारा या फिर समरी हमें बता देते हैं कि जिसमें पूरे सीट का डिस्ट्रीब्यूशन कैसा होगा वो हमें पता चल जाएगा। तो इससे हमें पता चल जाएगा कि हमारे लिए कितने सीट्स किस कॉलेज में कौन से ब्रांच के लिए अवेलेबल है। उसके बाद आपको ऑप्शन देने हैं 20 से लेकर 22 जुलाई के बीच में। 25 जुलाई को फिर आएगा आपका पहले राउंड का रिजल्ट और 26 से लेकर 27 जुलाई तक स्टूडेंट्स उनकी सीट एक्सेप्टेंस की प्रोसीजर कंप्लीट करेंगे, जो जिनका ऑटो फ्रीज हो गया और जो लोग सेल्फ फ्रीज करेंगे उन लोगों को ये सीट एक्सेप्टेंस की प्रोसेस करनी होगी। और फिर वही लोग जो सीट एक्सेप्टेंस की प्रोसेस कंप्लीट करेंगे और जो लोग ऑटो फ्रीज या फिर सेल्फ फ्रीज करेंगे वो कॉलेज को जाएंगे 26 से लेकर 28 के बीच में रिपोर्टिंग करने के लिए, क्योंकि उन्होंने सेल्फ फ्रीज किया है या फिर उनका ऑटो फ्रीज हुआ है। BETTERMENT वाले जाएंगे नेक्स्ट राउंड में, लेकिन 26 से लेकर 28 तक फिर वो कॉलेज में जाकर एडमिशन ले लेंगे। ऐसे स्टूडेंट्स दूसरे राउंड के लिए एलिजिबल नहीं होंगे। दूसरे राउंड शुरू होगा नाइन ट्वेंटी नाइन्थ को और ट्वेंटी नाइन्थ को हमें वेकेंट सीट पता चल जाएगी दूसरे राउंड के लिए हमारे लिए आखिर कितनी सीट्स खाली है। उसके बाद थर्टी से लेकर फर्स्ट अगस्त तक हमें ऑप्शन फॉर्म भरने हैं सेकंड राउंड के लिए। तीन तारीख को उसका रिजल्ट आएगा। चार से लेकर छः के बीच में आपका सीट एक्सेप्टेंस का प्रोग्राम होगा। जिन लोगों को पहली बार सीट मिली सेकंड राउंड में वो सीट एक्सेप्ट करेंगे। BETTERMENT में जाना चाहते हो लोग तो BETTERMENT वाले फिर आगे जाएंगे और जो लोग सेल्फ रीच करेंगे या फिर जिनका एट ऑफ रीच होगा वो लोग जाएंगे कॉलेज में एडमिशन के लिए चार से लेकर छः अगस्त के बीच में। तो सात अगस्त को तीसरे राउंड की प्रोसीजर शुरू होगी। हमें वैकेंसी पता चल जाएगी सात तारीख को। आठ से लेकर दस के बीच में आप थर्ड राउंड के लिए ऑप्शन फॉर्म भरोगे। बारह तारीख को थर्ड राउंड का रिजल्ट आएगा और तेरह से लेकर सोलह के बीच में जिन्हें पहली बार सीट मिली है वो लोग सेल्फ वेरिफिकेशन और सीट एक्सेप्टेंस की प्रोसीजर करेंगे और बाकी के लोग सीधा जाएंगे उनके कॉलेज में, जो भी उनका भी फाइनल हो गया है उस कॉलेज में जाकर एडमिशन की प्रोसीजर तेरह से लेकर सोलह के बीच में ही होगी। और सेवनटीन से लेकर पच्चीस के बीच में फिर होगा स्पॉट राउंड का आयोजन। जैसे जैसे सिस्टम आगे बढ़ेगी हम उस पर चर्चा करेंगे। आपके कॉलेजेस शुरू होने की तारीख है सात अगस्त तक। आशा थी कि एक अगस्त से कॉलेज शुरू होगा, लेकिन थोड़ा सा देरी से सही सात अगस्त से आपके कॉलेज शुरू होंगे, यानी कि आपका थर्ड राउंड शुरू होने के आसपास आपका कॉलेज शुरू होगा। पच्चीस तारीख ये रहेगी किसी भी प्रकार के एडमिशन के लिए कट ऑफ डेट, यानी उसके बाद कोई भी एडमिशन संभव नहीं होगा। और कॉलेज को भी छः बजे तक उनका डेटा पच्चीस तारीख को ही अपलोड करना पड़ेगा। जैसे कि सामान्यतः एक दिन एक्स्ट्रा दिया जाता है, तो अब वो नहीं दिया है। डिटेल अगर जब आएगा उनका नोटिफिकेशन तो और कोई बदलाव भी होता है तो भी जैसे कि मैंने कहा आ, आपको बताने की ज़रूर कोशिश करूंगा। तो जैसे जैसे आगे सिस्टम बढ़ेगी तो हम देखेंगे अब अगले वीडियो में कि ये प्रोविजनल मेरिट लिस्ट क्या होती है, वो क्यों देते हैं, उसके बाद का ग्रीवेंस पीरियड का क्या महत्व है और फिर फाइनल मेरिट लिस्ट, ये दोनों में क्या फ़र्क है। तो रुकते हैं यहाँ पर, फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार।